नमस्कार, आप देख रहे हैं DV News और मैं शिवा बादरी लाई हूं आपके लिए बेहद ट्रेंडिंग न्यूज, यानी कि इंडिगो एयरलाइन में हुई मुक्केबाजी की घटना को। बता देती हूं कि इंडिगो एयरलाइंस में हुई मुक्केबाजी काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में बनी हुई है, जहां पर एक पायलट को, एक को पायलट को एक पैसेंजर ने जमकर मुक्का जड़ दिया। अब यहां पर पूरी वारदात को अंजाम क्यों दिया गया, क्यों यहाँ पर को पायलट को मुक्का मारा गया और किसी ने कुछ कहा नहीं, क्या हुआ, ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगी। लेकिन आपको बता देती हूँ कि इस वारदात का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। अलग अलग तरीके से लोग तरह तरह के कमेंट कर रहे हैं और तरीके अलग अलग तरीके से इस वीडियो को वायरल किया जा रहा है, जहां पर ढेरों कमेंट्स और ढेरों लाइक्स मिल रहे हैं और वहां पर देखने को मिल रहे हैं। आपको बता देती हूँ कि आरोपी जिसका नाम साहिल कटारिया है, वह गोवा जा रहा था हनीमून के लिए, लेकिन अब वो सलाखों के पीछे पहुंच गया है। हालांकि एरोप्लेन से उतरने के बाद आरोपी ने को पायलट को सॉरी भी बोला, लेकिन वहां पर को पायलट की नरमी नहीं देखने को मिली, क्योंकि को पायलट तो यहां पर भड़के हुए थे, जिसके बाद आरोपी को सलाखों के पीछे भेज दिया गया है। अब यहाँ पर जानना ये होगा कि आखिर पैसेंजर ने क्यों को पायलट को मुक्का मारा, आखिर ऐसा क्या हुआ वहां पर इस पूरे बीच की यहाँ पर इतनी बड़ी घटना को अंजाम दिया गया। ये सारी बातें मैं आपके साथ आज शेयर करने जा रही हूँ। चलिए तो जानते हैं कि आखिर क्या थी ये पूरी घटना। इंडिगो एयरलाइंस के पायलट को थप्पड़ मारने के मामले में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पुलिस ने आरोपी साहिल कटारिया के खिलाफ एफ आई आर दर्ज कर ली है। एयरपोर्ट पुलिस ने आरोपी साहिल के खिलाफ भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ तेईस, तीन सौ इकतालीस, दो सौ नब्बे और एयरक्राफ्ट एक्ट की धारा बाईस के तहत एफ I R दर्ज कर ली है। इन सभी धाराओं में अलग अलग सजा और जुर्माने का प्रावधान है। आइए समझते हैं कि किस धारा का यहाँ पर क्या मतलब है और उसमें कितनी सजा का क्या प्रावधान है। एयरपोर्ट पुलिस ने आरोपी साहिल के खिलाफ सबसे पहले I P C की धारा तीन सौ तेईस दर्ज की है। यह धारा जानबूझकर किसी को चोट पहुंचाने के मकसद से किए गए हमले से संबंधित है। बता दें, इस धारा के तहत गिरफ्तार किए गए आरोपी को एक साल तक की कैद और वहीं पर एक हजार रुपए तक का जुर्माने का प्रावधान दिया गया है। वहीं आरोपी के खिलाफ I P C की धारा तीन सौ इकतालीस के तहत भी मामला दर्ज किया गया है। इस धारा के गलत तरीके से रोकने के आरोप में लगाई जाती है और इस धारा के आरोपी को एक महीने तक के कारावास और पाँच सौ रुपए तक जुर्माने का प्रावधान है। वहीं वरिष्ठ पुलिस अधिकारी के अनुसार I P C की धारा दो सौ नब्बे के तहत सार्वजनिक रूप से उपद्रव करने वाले आरोपी के खिलाफ लगाई जाती है। इसके अलावा आरोपी पर एयरक्राफ्ट रूल बाईस के तहत भी मामला दर्ज किया गया है। इस धारा के तहत विमान चालक के सदस्य पर शारीरिक या फिर मौखिक रूप से हमला करने, डराने या ड्यूटी में बाधा डालने वाले आरोपी के खिलाफ कार्यवाही की जाती है। इस कार्यवाही के तहत पायलट इन कमांड आरोपी को विमान से डिवॉर्ड कर दिया जाता है। इसके अलावा एयरलाइन आरोपी यात्री के भविष्य में हवाई यात्रा के लिए प्रतिबंधित भी कर सकती है। यह पूरा मामला दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का बताया जा रहा है। रविवार को शाम इंडिगो एयरलाइंस की दिल्ली से गोवा जाने वाली flight six E two one seven five किन्हीं कारणों से तेरह घंटे विलंबित हो गई। इस विलंब के चलते साहिल कटारिया नाम यात्री का गुस्सा चरम पर पहुंच गया। विमान में बोर्डिंग पूरी होने के बाद जब फ्लाइट के को पायलट अनूप कुमार ने यात्रियों को विलंब के बारे में जानकारी देनी चाहिए, तभी साहिल ने को पायलट पर हमला बोल दिया। वहीं पायलट की शिकायत पर आई जी आई एयरपोर्ट पुलिस ने एफ आई आर दर्ज कर कार्यवाही शुरू कर दी है। अब इसके साथ ही आपको बता देते हैं कि भारत में रहने वाली एक रूसी मॉडल और अभिनेत्री एवगेनिया वेल्सकिया दिल्ली से गोवा जाने वाली इंडिगो फ्लाइट में सवार थीं। दिल्ली हवाई अड्डे पर उड़ान में तेरह घंटे की देरी हुई, जिससे यात्रियों में इतनी देरी को लेकर चालक दल और पायलटों के खिलाफ गुस्सा फूट गया। अब यहाँ पर चश्मदीद गवाह रशियन मॉडल बेलसाकिया ने कहा कि मैं उनकी टीम को दिल्ली से गोवा ले जा रही थी और फ्लाइट में चढ़ने के लिए जल्दी हवाई अड्डे पहुंच गई। तो सुबह सात बजकर चालीस मिनट पर उड़ान भरने वाली जो इंडिगो फ्लाइट थी वह कह रही थी कि फ्लाइट में एक घंटे की देरी हो गई है और इतना बोलने के बाद कम से कम दस घंटे तक हमें वहां पर वेट करना पड़ा। दस घंटे तक चलता रहा यह वेट, जब तक हमें विमान में चढ़ने की अनुमति नहीं दी गई। वहीं आगे उन्होंने कहा कि विमान में चढ़ने के बाद हमें बताया गया कि उड़ान में दो घंटे की देरी हो गई है। यात्री नाराज हो गए और चालक दल और पायलट से सवाल पूछने लगे। रूसी अभिनेत्री ने शारीरिक हमले के चौंकाने वाले कृत्य की निंदा की, मगर उन्होंने इस स्थिति के लिए पायलट को ही दोषी ठहराया है। पायलट ने आकर कहा कि आप बहुत सारे सवाल पूछ रहे हैं और इस वजह से हमारी बारी चूक गई। प्रत्यक्षदर्शी ने कहा कि पायलट ने देरी के लिए यात्रियों को दोषी ठहरा दिया। वहीं वेलसाकिया द्वारा रिकॉर्ड किए गए वायरल वीडियो में पीले रंग की हुडी में एक व्यक्ति आखिरी लाइन से भागा और उड़ान के सह पायलट अनूप कुमार को उन्होंने एक मुक्का मार दिया, जो आगे की देरी की घोषणा कर रहे थे। आरोपी की पहचान साहिल कटारिया के रूप में कर ली गई है। वहीं एवगेनिया ने अपने सोशल संदेश में ये कहा है कि पायलट को मारना गलत है, लेकिन वो यात्रियों को क्यों दोष दे रहे हैं। हर कोई घबराया हुआ था और उनका समर्थन करने के बजाय आपने इसे और भी ज्यादा खराब कर दिया। जिसके बाद ये पूरा मामला इस तरीके से तूल पकड़ता जा रहा है कि मानो साहिल कटारिया के मुक्के के बाद एक भूकंप सा आ गया हो, क्योंकि हर एक और सोशल मीडिया पर आपको साहिल कटारिया द्वारा को पायलट को मुक्केबाजी करते हुए देखा जा सकता है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर तरह तरह के कैप्शंस के साथ शेयर किया जा रहा है। वहीं मॉडल के इस बयान के बाद भी कई लोगों ने को पायलट को दोषी ठहराया तो कई लोग साहिल कटारिया को दोषी ठहरा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर कानून साफ तौर पर साहिल कटारिया को ही दोषी ठहराएगा, क्योंकि साहिल ने जिस तरीके से को पायलट के साथ बदतमीजी की, उन्हें मुक्का मारा, ये एक प्रकार से उनकी ड्यूटी में बाधा डालने के समान था और एक तरीके से हिंसा थी, जहां पर इतनी भीड़ में किसी तरीके से हिंसक हो जाना किसी भी इंसान के लिए सही नहीं माना जाता है, जिसके बाद ये पूरा मामला अब तूल पकड़ता जा रहा है। हालांकि अभी आपको बताते हैं कि साहिल कटारिया को पुलिस ने गिरफ्तार तो कर लिया है, अब इस पूरे मामले की जांच पुलिस कर रही है, जिसके बाद आगे ये समझ आएगा कि आखिर पुलिस ने क्या सख्त कदम उठाए हैं साहिल कटारिया के लिए। वहीं इस वायरल वीडियो को हम भी शेयर कर रहे हैं, आप देखिएगा जरूर डीवी न्यूज़ के साथ। और भी ऐसे ही खास जानकारी और ट्रेंडिंग न्यूज़ के लिए बने रहिए डीवी न्यूज़ पर। नमस्कार।